बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि कपल्स हमारे पास ऐसे आते हैं जो नसबंदी का ऑपरेशन करा चुके हैं। जैसे कि अधिकतर देखते हैं नॉर्मली अगर दो प्रेग्नेंसी हो चुकी हैं, दो स्वस्थ बच्चे हैं, उसके बाद नसबंदी का ऑपरेशन महिला करवा लेती है और इसके लिए डॉक्टर्स भी मोटिवेट करते हैं कि दो बच्चे हो गए हैं, स्वस्थ हैं तो नसबंदी का ऑपरेशन करा लिया जाए। पर कई बार ऐसा होता है कि किसी कारणों से, मान लो कि बच्चे में कोई विकार निकल आया, बच्चा नॉर्मल हेल्दी नहीं है, उस समय नॉर्मल था लेकिन आगे जाके उसमें कोई एबनॉर्मेलिटीज़ आई और बच्चा स्वस्थ नहीं है, या कई बार असमय मृत्यु हो गई बच्चे की, तो ऐसे केसेस में ये दंपति जो हैं वापस पुनः प्रेगनेंसी की कोशिश करते हैं और ज़रूरी भी है। तो ऐसे पेशेंट्स जब हमारे पास आते हैं तो सबसे पहला प्रश्न ये होता है कि क्या हम नॉर्मली कंसीव कर पाएंगे कि नहीं। तो इसमें मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसी कंडीशन में जिसमें कि ट्यूब का स्टरलाइजेशन हो चुका है या ट्यूब बंद करी जा चुकी है नसबंदी के दौरान, उस समय ऐसे पेशेंट्स में नॉर्मल प्रेगनेंसी हो पाना बहुत मुश्किल है और सक्सेस रेट अपना टेन परसेंट से भी कम रहता है, क्योंकि हम भले ही ट्यूब को ऑपरेशन द्वारा अगर पुनः खोल भी दें लेकिन वो ट्यूब ऐसी स्वस्थ नहीं होगी कि उसमें नॉर्मल बच्चा ठहर पाए या गर्भधारण हो पाए। तो ऐसे केसेस में ivf प्रक्रिया की अगर मदद ली जाए तो वो सबसे लाभकारी होगा और जल्दी ही हमें और स्वस्थ बच्चे हमें मिल सकता है अगर हम ऐसे कपल्स को ivf का सजेशन दें। और ऐसे कपल्स को अपने फर्टिलिटी एक्सपर्ट की सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि ivf तकनीक आजकल बहुत सरल हो गई है और सक्सेस रेट भी इसमें बहुत अधिक है। जो पहले होता था कुछ सालों वर्ष, अब सक्सेस रेट इसमें बहुत अच्छा है क्योंकि टेक्निक्स भी नई नई आ चुकी हैं। तो ivf की मदद से टेस्ट ट्यूब बेबी जिसे हम आम भाषा में बोलते हैं, उसमें हम भ्रूण का विकार विकास हम बाहर ट्यूब की बजाय अंदर शरीर में बाहर इंक्यूबेटर में करते हैं। तो महिला के अंड लेकर और पुरुष के शुक्राणु लेकर हम लेबॉरेटरी में एम्ब्रियो बनाते हैं, जो कि काम नॉर्मली अंदर गर्भा ट्यूब में होता है, उसको हम बाहर इंक्यूबेटर में करके और पुनः एम्ब्रियोज को गर्भाशय में स्थापित करते हैं। और उसके बाद जैसे एक नॉर्मल प्रेगनेंसी नौ महीने चलती है वैसे ही ये प्रेगनेंसी होती है। तो इसकी मदद से ऐसे दंपति लाभ पा सकते। बहुत बार ऐसा होता है कि महिला की बजाय पुरुष ने अपना नसबंदी का ऑपरेशन करा लिया है, दो स्वस्थ बच्चे हो चुके हैं और उसके बाद अगर ऐसी कोई घटना हो जाती है जिसमें कि बच्चे की असमय मृत्यु हो गई या बच्चे में कोई एबनॉर्मेलिटी निकल आई, लेकिन वो वापस पुनः दंपति अपनी प्रेगनेंसी के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसे में जी हाँ बिल्कुल संभव है, नसबंदी का ऑपरेशन होने के बावजूद भी ऐसे पुरुष पिता बन सकते हैं। रिवर्सिबल ऑफ vasectomy जिसको बोलते हैं वो अटेम्प्ट किया जा सकता है, लेकिन उससे में सक्सेस रेट कम होता है। और सबसे जो इसमें कारगर टेक्निक साबित होती है वह है ivf. ivf में हम जो पुरुष है उसकी शुक्राणु अंदर से हम टेस्टिस से उनको निकाल सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं। एक सिंपल पतली सी सिरिंज की मदद से, जिसको कि हम पीसा बोलते हैं, और अगर सिरिंज से नहीं मिलते तो हम टीसा करके टेस्टिस से भी बायोप्सी करके वो स्पर्म रिट्रीव कर सकते हैं। और ऐसे शुक्राणु को ivf में एक एडवांस टेक्निक होता है जिसको इक्सी कहते हैं, तो महिला के अंड का निषेचन ऐसे शुक्राणु को प्राप्त करके किया जा सकता है जिससे भ्रूण का निर्माण हो और तीन से पाँच दिन तक भ्रूण को इंक्यूबेटर में ग्रो करते हैं लेबोरेटरी के अंदर, और उसके बाद अगर गर्भाशय में पुनः स्थापित करें तो नॉर्मल ऐसे पुरुष भी अपने खुद के शुक्राणु से प्रेगनेंसी संभव है, जो कि नसबंदी का ऑपरेशन पहले करवा चुके हैं।